नमस्कार, मैं प्रिया। आज है नौ मई। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज से 18 साल से ज्यादा उम्र के युवाओं का होगा टीकाकरण। Bihar में आबादी के हिसाब से आवंटित होगा पैसा। विधानसभा और विधान परिषद के चुनाव पर लगी रोक। Bihar में बदलने जा रहा है बालू घाटों को लेकर नियम। केंद्र ने अस्पताल में भर्ती करवाने के लिए कोविड 19 पॉजिटिव रिपोर्ट की बाध्यता को हटाया। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar की पच्चीस बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आज से 18 साल से ज्यादा उम्र के युवाओं का होगा टीकाकरण। Bihar वासियों के लिए खुशखबरी, आज से 18 साल से ज्यादा उम्र के लोगों को टीका लगाने का काम किया जाएगा। बीते दिन Bihar के स्वास्थ्य महकमे से आधिकारिक Twitter handle पर जानकारी दे दी गई है कि राज्य को कोरोना वैक्सीन की करीब तीन दशमलव पांच लाख डोज मिल गई है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने कहा कि अठारह साल से ज्यादा उम्र वाले सभी लोगों को पूरी तरह मुफ्त में टीका लगाया जाएगा। हालांकि ध्यान रहे, अठारह से चौवालीस साल की उम्र वाले लोगों को कोरोना का टीका लगवाने के लिए पहले रजिस्ट्रेशन कराना जरूरी है। मिली जानकारी के अनुसार टीकाकरण की आपूर्ति होते ही Bihar में अठारह साल से ज्यादा उम्र के युवाओं के टीकाकरण की शुरुआत कर दी जानी थी, जिसके बाद आज से इसकी शुरुआत होने वाली है। इसके लिए जरूरी वैक्सीन की डोज Bihar को मिल गई है। Bihar में कोविड 19 के मिले 12,000 से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर के 12,948 मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद एक्टिव मरीजों की संख्या एक लाख बारह हजार नौ सौ छिहत्तर पर पहुंच गई है। वहीं प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में एक सौ उनासी, अरवल में एक सौ उन्नीस, औरंगाबाद में तीन सौ अस्सी, बांका में एक सौ इक्यावन, बेगूसराय में पांच सौ छियासी, भागलपुर में तीन सौ सोलह, भोजपुर में एक सौ साठ, बक्सर में एक सौ छियासठ, दरभंगा में एक सौ पचास, east Champaran में तीन सौ तैंतालीस, Gaya में चार सौ उन्नीस, गोपालगंज में एक सौ पैंसठ, jamui में दो सौ पांच, jehanabad में सतहत्तर, kaimur में पैंसठ, katihar में चार सौ अंठावन, khagaria में दो सौ सत्ताईस, kishanganj में एक सौ अड़तीस, lakhisarai में पचहत्तर, madhepura में एक सौ अड़तालीस, madhubani में चार सौ दो, munger में दो सौ बयालीस, muzaffarpur में चार सौ अस्सी, nalanda में सात सौ चालीस, nawada में एक सौ पचास, Patna में दो हजार चार सौ अंठानवे, purnea में तीन सौ बारह, rohtas में दो सौ सात, saharsa में तीन सौ इकसठ, samastipur में पाँच सौ साठ, shiekhpura में दो सौ अड़तीस, sheohar में छियानवे, sitamarhi में एक सौ चार, siwanm में दो सौ अठारह, supaul में तीन सौ नौ, vaishali में चार सौ इक्यासी, west Champaran में पाँच सौ अठहत्तर मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही इक्यासी ऐसे सैंपल की पुष्टि की गई है जो दूसरे राज्यों के रहने वाले हैं, लेकिन इनके सैंपल को Bihar के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किया गया है। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर के चौदह हजार नौ सौ बासठ मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं, जिसके बाद ठीक होने वाले मरीजों की संख्या चार लाख चौसठ हजार पच्चीस पर पहुंच गई है। Bihar में आबादी के हिसाब से आवंटित होगा पैसा। Bihar में जिलों की देखरेख के लिए अब आबादी के हिसाब से पैसों का आवंटन किया जाएगा, जिसके तहत केंद्र सरकार के पंचायत राज मंत्रालय द्वारा की गई पंद्रह विविध आयोग राशि जिलों को आवंटित करने के लिए पंचायती राज विभाग फॉर्मूला तैयार कर रहा है। सरकार कोरोना की लड़ाई में अस्पतालों की व्यवस्था मजबूत करने में प्रति जिला परिषद औसतन तीन से पांच करोड़ रुपए खर्च करेगी। जिला परिषद सदस्य अपने अपने कोटे से जिला अनुमंडल और प्रखंड स्तरीय अस्पतालों के लिए फंड आवंटित कर सकेंगे। वहीं इस बाबत पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने बताया कि राशि का आवंटन जिलों की आबादी के हिसाब से किया जाएगा। ऐसे में औसतन तीन से पांच करोड़ रुपए तक प्रत्येक जिलों को आवंटित किया जाएगा।
Bihar में 12 ट्रेनों के समय में किया गया विस्तार। कोविड 19 के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए जहां एक तरफ Bihar में कई ट्रेनों के परिचालन को बंद कर दिया गया, वहीं दूसरी तरफ 12 ट्रेनों के समय में विस्तार करने का फैसला सुनाया गया है, जिसके तहत पूर्व मध्य रेलवे ने Bihar के Samastipur Mumbai central express, Barauni Bandra special, Mumbai central Bhagalpur express, Ahmedabad Kolkata special, Guwahati Okha special train के परिचालन का विस्तार किया है। वहीं राजधानी और शताब्दी ट्रेनों के रद्द होने पर भी पुमरे ने बयान जारी किया है और कहा है कि उत्तर रेलवे द्वारा यात्री संख्या में बेहद कमी और परिचालन कारणों से 28 जोड़ी स्पेशल ट्रेन का परिचालन रद्द किया गया है। अब पहचान पत्र नहीं होने पर भी कोविड 19 का लगेगा टीका। कोविड 19 के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए स्वास्थ्य मंत्रालय ने हाल ही में टीकाकरण को लेकर अपनी गाइडलाइन को पेश किया है। मंत्रालय की गाइडलाइन के मुताबिक किसी भी व्यक्ति को वैक्सीनेशन कराने के लिए Aadhaar card, voter ID card, passport, driving licence, PAN card, NPR card या पेंशन पेपर में से किसी एक पहचान पत्र अगर किसी के पास नहीं है तो उन्हें वैक्सीनेशन से वंचित नहीं रखा जा सकता। इसी के मद्देनजर मंत्रालय ने ऐसे लोगों का टीकाकरण कराने के लिए गाइडलाइन जारी की है, जिसके तहत इस श्रेणी में बुजुर्ग, साधु संत, जेल में बंद कैदी, मानसिक अस्पतालों में भर्ती मरीज, वृद्धाश्रम के लोग, भिखारी, पुनर्वास केंद्रों में रह रहे मरीजों को शामिल किया गया है। ऐसे लोगों को ढूंढने का जिम्मा जिला को दिया गया है। Bihar में इतनी इकाई लगाने की जिम्मेदारी मिली मैक्रोमैक्स समेत कई कंपनियों को। Bihar में इथेनॉल इकाई लगाने की जिम्मेदारी मिली मैक्रोमैक्स समेत कई कंपनियों को। शाहनवाज हुसैन बीते दिन confederation of all India traders की तरफ से आयोजित एक वर्चुअल संवाद का हिस्सा बने थे। इस दौरान उन्होंने बताया कि इथेनॉल के क्षेत्र में मैक्रोमैक्स सहित कई बड़ी कंपनियां आगे आई हैं। वो चावल, मक्का और गन्ना से इथेनॉल बनाएंगी, बारह रुपए प्रति लीटर की बचत से। इसके साथ ही उन्होंने यह भी बताया है कि इथेनॉल यूनिट लगाने पर नब्बे फीसदी तक एस बी आई से लोन मिल सकेगा। ऑक्सीजन के ग्यारह प्लांट हम लगाने जा रहे हैं। उद्यमियों को तीस फीसदी सब्सिडी दी जाएगी। पूर्व से कार्यरत ग्यारह यूनिटों की संख्या बढ़ाकर उन्नीस पहुंचा दी गई है। तीन अन्य यूनिटों में भी शीघ्र उत्पादन शुरू हो जाएगा। फिलहाल एक सौ चौहत्तर मीट्रिक टन ऑक्सीजन का उत्पादन हो रहा है। दो टैंकर और दो सौ कंसंट्रेटर का सहयोग भी मिला है। प्रदूषण को रोकने में कारगर बायोडीजल मिश्रित डीजल की सप्लाई जल्द होगी Bihar में शुरू। प्रयुक्त खाद्य तेल आधारित बायोडीजल मिश्रित डीजल की सप्लाई जल्द Bihar में शुरू होने वाली है। इसकी तैयारी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की Bihar कार्यालय ने शुरू कर दी है। इसके लिए टैंक बनकर तैयार है। अधिकारियों की माने तो सरकार आदेश और उत्पाद की व्यवस्था कर दे तो उसके 10 से 15 दिन के अंदर Bihar में भी बायोडीजल की सप्लाई शुरू हो जाएगी। अधिकारियों की माने तो बायोडीजल की सहायता से डीजल वाहनों को चलाने के लिए उनमें किसी प्रकार का तकनीकी परिवर्तन नहीं करना पड़ेगा। शहरों में बढ़ते वायु प्रदूषण को कम करने के लिए बायोडीजल का प्रयोग को बढ़ाना बहुत अहम कदम माना जा रहा है। राज्य सरकार का लगभग पाँच फीसदी बायोडीजल सम्मेलन का लक्ष्य है। आपको बता दें, बायोडीजल पारंपरिक डीजल के स्थान पर एक वैकल्पिक ईंधन है।
सीबीएसई के दोस्त फॉर लाइफ से छात्रों को मिलेगी उच्च शिक्षा से लेकर हर बात की सलाह। सीबीएसई के छात्रों की मदद के लिए हाल ही में सीबीएसई में दोस्त फॉर लाइफ एप्लीकेशन की शुरुआत की गई है। इस एप्लीकेशन के माध्यम से विभिन्न कॉलेज के प्रिंसिपल छात्रों को परीक्षाओं के तनाव से बचाने की सलाह देंगे। इसके साथ ही वो उन्हें यह भी समझाएंगे कि बारहवीं की परीक्षा के बाद छात्रों को किस स्ट्रीम में आगे बढ़ना चाहिए। सोमवार से शुरू होने जा रहे इस सेशन में छात्र अभिभावकों को दो स्लॉट में से कोई भी समय चुनकर विशेषज्ञों से अपनी समस्याओं का हल जान सकेंगे। देश विदेश के सभी छात्र को मुफ्त में उपलब्ध होने वाले इस सहायता को मुफ्त में उपलब्ध कराई जाएगी। लॉकडाउन के बावजूद लीची की होगी जोर शोर से मार्केटिंग। पिछले साल कोविड 19 के कारण लॉकडाउन के समय में muzaffarpur की मशहूर शाही लीची की मार्केटिंग में कमी देखने को मिली थी। हालांकि इस बार पहले से ही सरकार अपनी तरफ से तैयार है, जिसके तहत ही डीडीसी डॉक्टर सुनील कुमार झा की अध्यक्षता में बैठक की गई, जहां डीडीसी ने बाग से लीची की तुराई, उसे मंडियों तक पहुंचाने, उसकी पैकेजिंग, लोडिंग, अनलोडिंग, परिवहन आदि कार्य लॉकडाउन के नियम का पालन करते हुए करने को लेकर निर्देश दिए हैं। नेशनल परमिट वाले ट्रांसपोर्टर्स के कार्यालय बंद होने से व्यापारियों से अनुरोध किया गया है कि ट्रांसपोर्ट एजेंसी एवं दो व्यक्तियों को लीची के निर्बाध विपणन के लिए पास जारी किया जाए। सहायक निदेशक उद्यान ने जानकारी दी है कि यह आदेश डीएम की तरफ से जारी है। सीमावर्ती राज्यों में छोटी गाड़ियों से लीची भेजने के लिए आरटीओ से परिवहन पास बनवाने की जिम्मेदारी जिला कृषि पदाधिकारी को दी गई है। अन्य राज्यों से आए व्यापारियों के लिए डीएम के स्तर से पास जारी किया जाएगा। नो एंट्री में शहर से वाहन को पार कराने के लिए पास की व्यवस्था भी जिला कृषि पदाधिकारी और सहायक निदेशक उद्यान को दिया गया। जिले के सभी लोडिंग पॉइंट को चिन्हित कर उसकी सूची Bihar लीची उत्पादक संघ को उपलब्ध कराने को कहा गया है। जदयू एमएलसी तनवीर अख्तर ने दुनिया को कहा अलविदा। जदयू एमएलसी तनवीर अख्तर ने दुनिया को बीते दिन अलविदा कह दिया है। मिली जानकारी के अनुसार तनवीर अख्तर पिछले दिनों कोरोना संक्रमित पाए गए थे, जिसके बाद उनका Patna के आईजीआईएमएस में इलाज चल रहा था। तनवीर अख्तर के निधन की खबर के बाद राजनीतिक गलियारे में शोक की लहर दौड़ गई है, जिसके तहत ही मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने गहरी शोक संवेदना प्रकट करते हुए कहा कि राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि ईश्वर से प्रार्थना है कि वो उन्हें जन्नत में आला मकाम अदा करे और उनके परिवार वालों को इस अपूर्णीय क्षति को सहन करने की ताकत दे। विधानसभा और विधान परिषद के चुनाव पर लगी रोक। कोविड 19 के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए जिस बात का अंदाजा था वही हुआ, जिसके तहत निर्वाचन आयोग ने लोकसभा और विधानसभा की रिक्त सीटों के लिए उपचुनाव कराने पर फिलहाल रोक लगा दी है। इसके साथ ही munger जिले के तारापुर विधानसभा क्षेत्र का उपचुनाव प्रभावित होगा। इसके साथ ही विधान परिषद की चौबीस सीटों पर भी चुनाव की संभावना समाप्त हो गई है। इन सीटों के सदस्य का निर्वाचन त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थाओं के प्रतिनिधियों द्वारा किया जाता है। हालांकि परेशानी वाली बात यह है कि पंचायती राज संस्थाओं के सदस्यों का कार्यकाल पंद्रह जून को समाप्त हो रहा है, तो विधान परिषद की चौबीस सीटों पर निर्वाचित सदस्यों का कार्यकाल सोलह जुलाई को समाप्त हो रहा है। Pappu Yadav ने राजीव प्रताप रूडी के सामने खड़े किए 40 ड्राइवर। जन अधिकार पार्टी के अध्यक्ष Pappu Yadav और पूर्व मंत्री राजीव प्रताप रूडी एक दूसरे के आमने सामने आ गए हैं। पूर्व मंत्री राजीव प्रताप रूडी के प्रशिक्षण केंद्र पर खड़ी एम्बुलेंस मामले में उनसे मिली चुनौती का करारा जवाब देते हुए जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Pappu Yadav ने आज चालीस लाइसेंसधारी ड्राइवर खड़े कर दिए हैं और कहा है कि Bihar सरकार जहां भी एम्बुलेंस को ड्राइवर की जरूरत हो वो ले जाए। साथ ही उन्होंने महामारी एक्ट के तहत भाजपा नेता राजीव प्रताप रूडी पर मुकदमा दर्ज करने की बात कही है।
Bihar में बदलने जा रहे हैं बालू घाटों को लेकर नियम। Bihar में नए हाथों में बंदोबस्ती सौंपने की तैयारी हो रही है। इसको लेकर के Bihar में बालू घाटों को लेकर नियमों में बदलाव होने वाला है। खान एवं भूतत्व विभाग से मिली जानकारी के अनुसार पुरानी बालू नीति के तहत जिन बालू घाटों की बंदोबस्ती हुई थी, उन्हें नई बालू नीति स्वीकृत होने की प्रत्याशा में समय समय पर पचास फ़ीसद अधिक बंदोबस्त राशि देकर अवधि विस्तार दिया जाता रहा है। ज्ञात हो, अभी हाल ही में राज्य मंत्रिमंडल ने ऐसे ही घाटों को तीस सितंबर तक का अवधि विस्तार स्वीकृत किया है। इसके साथ ही जिन घाटों को पूर्व से पर्यावरण स्वीकृत प्रदान है, वैसे घाटों को अन्य बंदोबस्तधारी को ट्रांसफ़र करने के प्रावधान नहीं है, लेकिन इसके लिए सरकार नियमावली में नए नियम शामिल करने जा रही है। जल्द ही इस संबंध में अधिसूचना जारी होने की संभावना है। संक्रमितों के इलाज के लिए नई दवा के आपातकालीन इस्तेमाल को मिली मंजूरी। भारत के औषधि महानियंत्रक ने एक नई कोविड रोधी दवा के आपात इस्तेमाल को मंजूरी दे दी है। यह दवा डीआरडीओ ने विकसित की है। रक्षा मंत्रालय ने इस बात की जानकारी देते हुए बताया है कि मुँह के ज़रिए ली जाने वाली इस दवा को कोरोना वायरस के माध्यम से गंभीर लक्षण मरीजों के इलाज में इस्तेमाल करने की अनुमति दी गई है। जानकारों की माने तो चिकित्सीय परीक्षण में सामने आया है कि दो डीऑक्सी डी ग्लूकोज यानी कि टू डी दवा अस्पताल में भर्ती मरीजों के जल्द ठीक होने में मदद करने के साथ साथ अतिरिक्त ऑक्सीजन की निर्भरता को कम करती है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि इस दवा को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ की प्रतिष्ठित प्रयोगशाला नामकीय औषधि तथा संबंध विज्ञान संस्थान ने हैदराबाद की डॉक्टर रेड्डी लैबोरेटरी के साथ मिलकर विकसित किया है। Bodh Gaya की मदद के लिए आगे आए दस देश के लोग। कोविड 19 के लगातार खराब हो रहे मामलों के बीच Bodh Gaya में मदद का हाथ सामने आया है, जिसके तहत Gaya में बौद्ध धर्म से जुड़े दस देश के नागरिकों ने Bodh Gaya के लोगों के लिए चालीस सिलेंडर दिए हैं। ये सिलेंडर लोगों को निःशुल्क दिया गया है। इस सिलेंडर के साथ सारे उपकरण दिए गए हैं, जिसमें मरीज़ के परिजनों को किसी भी सामान के लिए परेशानी न होनी पड़े। वियतनाम देश की सिस्टर ब्लू लोटस ने पहल करते हुए दस देशों के लोगों से मदद मांगी थी, जिसके बाद दस देशों ने तुरंत मदद पहुंचाई। इस बाबत सिस्टर ब्लू लोटस ने बताया कि कोरोना महामारी में Bodh Gaya में ऑक्सीजन की किल्लत हो गई थी, ज़रूरत पड़ने पर और ऑक्सीजन सिलेंडर दिया जाएगा, जिसके बाद अब Bodh Gaya के सिद्धार्थ कैंपिशन ट्रस्ट के निदेशक विवेक कल्याण इन ऑक्सीजन सिलेंडर को जरूरतमंद लोगों के बीच पहुँचा रहे हैं। सिटी स्कैन के लिए निर्धारित शुल्क से ज़्यादा नहीं ले पाएँगे निजी अस्पताल। कोरोना के लगातार बढ़ रहे मामलों के बीच निजी अस्पतालों की मनमानी की कई खबरें लगातार सामने आ रही थी। इसी को ध्यान में रखते हुए स्वास्थ्य विभाग ने सीटी स्कैन के लिए रेट फिक्स कर दिया है। सिंगल सिटी स्कैन के लिए पच्चीस सौ रुपए देने होंगे, वहीं मल्टी सिटी स्कैन के लिए तीन हज़ार रुपए का शुल्क लगेगा। यह राशि सभी टैक्सों को जोड़कर ली जाएगी। निदेशक प्रमुख डॉक्टर नवीन चंद्र प्रसाद ने पत्र जारी कर कहा है कि तय राशि से ज़्यादा अगर मरीजों से पैसे लिए जाते हैं तो कड़ी कार्रवाई की जाएगी। अब निजी अस्पतालों की मनमानी नहीं चलने वाली है। अब स्कूल कॉलेज में होगा टीकाकरण की व्यवस्था। Bihar में स्कूल कॉलेज में अब टीकाकरण की शुरुआत होने वाली है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने बीते दिन इस बाबत उच्च स्तरीय मीटिंग बुलाई थी। बैठक में तय किया गया कि टीकाकरण को लेकर अस्पतालों में काफ़ी भीड़ होगी, ऐसे में संक्रमण का और फैलाव हो सकता है, लिहाजा अब स्कूलों और कॉलेज में टीकाकरण केंद्र बनाए जाएँगे। वहीं पर अठारह से पैंतालीस साल के लोगों का टीकाकरण किया जाएगा। स्कूल और कॉलेज में काम अगले हफ्ते से शुरू होने की संभावना है। पत्रकारों के टीकाकरण के लिए उन केंद्रों पर अलग से प्रबंध रखने का आदेश दिया गया है। सुशील मोदी ने इस मामले में Bihar को बताया अव्वल। Bihar देश का ऐसा पहला राज्य है जिसने ऑक्सीजन उत्पादन नीति 2021 का ऐलान किया है। इसकी घोषणा Bihar के उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने की है। इस बाबत सांसद सुशील कुमार मोदी ने कहा है कि भारत सरकार के निर्देश पर आरबीआई ने कोविड नाइन्टीन से मुकाबले के लिए मसलन अस्पताल, ऑक्सीजन प्लांट और अन्य चिकित्सा उपकरणों के निर्माण आदि के लिए बैंकों के जरिए पचास हजार करोड़ के सस्ते ब्याज पर ऋण देने की घोषणा कर दी है। आज कई सालों बाद विधायक और नेताओं के साथ बैठक करेंगे राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव। आज कई सालों बाद लालू प्रसाद यादव खुद वर्चुअल तौर पर विधायकों और नेताओं के साथ बैठक करने वाले हैं, जिसके बाद अब जदयू और भाजपा समेत सभी दलों की नजर Lalu Yadav की इस बैठक पर होने वाली है। आज होने वाली बैठक में नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav और राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalu Yadav उपस्थित रहेंगे। वहीं पार्टी के सभी विधायकों और विधानसभा चुनाव 2020 के हारे हुए प्रत्याशियों को मीटिंग में शामिल होने को कहा गया है। जदयू प्रवक्ता अभिषेक झा ने कहा कि हम लोग Lalu Yadav के उत्तम स्वास्थ्य की कामना करते हैं। वहीं भाजपा एमएलसी नवल किशोर यादव ने कहा कि Lalu Yadav बैठक क्या करेंगे, वो तो बीमारी आदमी है। केंद्र ने अस्पतालों में भर्ती करवाने के लिए कोविड 19 पॉजिटिव रिपोर्ट की बाध्यता को हटाया। अस्पताल में भर्ती करवाने के लिए अब तक कोविड 19 पॉजिटिव रिपोर्ट की बाध्यता थी, लेकिन अब केंद्र सरकार ने नए नियम के अनुसार अस्पतालों में भर्ती करवाने के लिए इस रिपोर्ट की जरूरत नहीं होगी। इस बाबत स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि कोरोना का संदिग्ध मामला अगर होता है तो उसे सीसीसी, डीसीएचसी और डीएचसी वार्ड में भर्ती किया जाए। किसी भी मरीज को सर्विस देने के लिए इनकार नहीं किया जा सकता। इसमें ऑक्सीजन या आवश्यक दवाएं भी शामिल है, भले ही मरीज किसी दूसरे शहर का ही क्यों ना हो। संजय जायसवाल ने किया कोविड 19 अस्पताल का निरीक्षण। कोविड 19 के बढ़ते माहौल के बीच भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने बेतिया गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में जाकर मरीजों का हालचाल जाना। डॉक्टर संजय जायसवाल खुद पीपीई किट पहनकर कोरोना वार्ड में मरीजों से मिलकर उनका सेहत के बारे में पूछताछ करते देखे गए। उन्होंने बताया कि अस्पताल में डॉक्टर अपनी क्षमता से ज्यादा कार्य कर रहे हैं, इसलिए मरीजों को जीएनएम कॉलेज के प्रांगण में स्थित डेडिकेटेड अस्पताल में भेजा जा रहा है। उन्होंने कहा कि कुछ लोगों ने शिकायत किया था कि यहाँ सुविधाएं नहीं है, इसलिए मैंने खुद जाकर पूरे डेडिकेटेड कोविड नाइन्टीन अस्पताल का दौरा किया। ऑक्सीजन की किल्लत पर tejashwi yadav ने मांगा स्वास्थ्य मंत्री का इस्तीफा। ऑक्सीजन की हो रही लगातार किल्लत पर नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय से इस्तीफे की मांग कर दी है। साथ ही सरकार पर भी निशाना साधा है, जिसके तहत लगातार कोविड 19 के बढ़ते मामलों को देखते हुए tejashwi yadav ने अपना ट्वीट जारी करते हुए लिखा कि क्या Nitish Kumar इनसे इनकार करेंगे। एनएमसीएच निदेशक ने पद छोड़ने की पेशकश की थी और अब डीएमसीएच के प्रमुख ने भी संसाधनों की कमी पर सवाल उठाया और इस्तीफे की पेशकश की है। स्वास्थ्य मंत्री पूरी तरह से फेल है और उन्हें तुरंत बर्खास्त किया जाना चाहिए। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, हाल ही में ऑक्सीजन की कमी के कारण एनएमसीएच अधीक्षक ने इस्तीफे की पेशकश की थी, जिसके बाद अब डीएमसीएच के प्रमुख में भी इस्तीफे की पेशकश की गई है। यही कारण है कि tejashwi yadav समेत कई विपक्षी दलों ने इस मुद्दे पर अपना बयान देना शुरू कर दिया है।
भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से अहम मानी जाती है। पंद्रह में महाराणा प्रताप और अकबर के बीच हल्दी घाटी का युद्ध आज ही के दिन शुरू हुआ। सोलह में विश्वविख्यात ऐतिहासिक इमारत ताजमहल का निर्माण 22 वर्ष के निरंतर परिश्रम के बाद आज के दिन हुआ। अठारह में बॉम्बे, वर्तमान में मुंबई में पहली बार घोड़े से खींची जाने वाली ट्रॉम कार शुरू आज के दिन हुई। उन्नीस सौ छियालीस में डॉक्टर राम मनोहर लोहिया की अगुवाई में गोवा में पुर्तगाल के शासन के खिलाफ पहला सत्याग्रह आंदोलन आज के दिन शुरू हुआ था। पंद्रह में उदयपुर मेवाड़ में सिसोदिया राजवंश के राजा महाराणा प्रताप का जन्म आज ही के दिन हुआ। अठारह सौ छियासठ में स्वतंत्रता सेनानी, समाजसेवी, विचारक एवं सुधारक गोपाल कृष्ण गोखले का जन्म आज ही के दिन हुआ। आईसीसी डब्ल्यूटीसी फाइनल और इंग्लैंड सीरीज के लिए भारत की टीम आई सामने। वर्ल्ड कप चैंपियनशिप फाइनल और इंग्लैंड के खिलाफ होने वाली पांच मैचों की टेस्ट सीरीज के लिए भारत का स्क्वाड सामने आया है। बताया जा रहा है कि विराट कोहली के नेतृत्व वाली टीम इंडिया दो जून को इंग्लैंड के लिए रवाना हो जाएगी, जिसके लिए रोहित शर्मा, शुभमन गिल, मयंक अग्रवाल, चेतेश्वर पुजारा, विराट कोहली, अजिंक्य रहाणे, हनुमा विहारी, ऋषभ पंत, आर अश्विन, रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल, वॉशिंगटन सुंदर, जसप्रीत बुमराह, ईशांत शर्मा, मोहम्मद शमी, एम डी सिराज, शार्दुल ठाकुर, उमेश यादव, के एल राहुल, रिद्धिमान साहा का नाम शामिल है। वहीं स्टैंड बाई खिलाड़ी में अभिमन्यु ईश्वरवान, प्रसिद्ध कृष्णा, अवशेष अवेश खान, अर्जुन नागवसवाल के नाम को शामिल किया गया है। व्हाट्सएप अब 15 मई से लागू नहीं करेगा अपने ग्राहकों के लिए नई पॉलिसी। व्हाट्सएप अपने यूजर को जल्द ही राहत की खबर देने वाला है। कई महीनों ने कई महीनों से नई प्राइवेसी पॉलिसी को लेकर सवालों में है। व्हाट्सएप ने प्राइवेसी पॉलिसी को नहीं लागू करने का आदेश जारी कर दिया है, जिसके तहत अगर कोई भी ग्राहक 15 मई तक नई प्राइवेसी पॉलिसी को स्वीकार नहीं करता है तो यूजर का अकाउंट डिलीट नहीं किया जाएगा। आपको बता दें कि इससे पहले व्हाट्सएप ने कहा था कि सभी ग्राहकों को पंद्रह मई दो हज़ार इक्कीस तक हर हाल में इस नई पॉलिसी को स्वीकार कर लेना होगा। यदि कोई यूजर ऐसा नहीं करता है तो कंपनी पहले तो कुछ दिनों तक नोटिफिकेशन भेजती है, उसके बाद अकाउंट को डिलीट कर देती है। लेकिन अब व्हाट्सएप ने अपने ग्राहकों को राहत पहुंचाते हुए प्राइवेसी पॉलिसी को डेडलाइन को आगे बढ़ाने का ऐलान कर दिया है। सुशील मोदी ने इस मामले में Bihar को बताया अव्वल। Bihar देश का ऐसा पहला राज्य है जिसने ऑक्सीजन उत्पादन नीति 2021 का ऐलान किया है। इसकी घोषणा सुशील कुमार मोदी ने की है। इस बाबत सांसद सुशील कुमार मोदी ने कहा है कि भारत सरकार के निर्देश पर आरबीआई ने कोविड 19 से मुकाबले के लिए मसलन अस्पताल, ऑक्सीजन प्लांट और अन्य चिकित्सा उपकरणों के निर्माण आदि के लिए बैंकों के जरिए पचास हजार करोड़ के सस्ते ब्याज पर ऋण देने की घोषणा कर दी है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है सिंधु कुमारी, मनीष मेहरा, मनोज कुमार, प्रहलाद कुमार, साजन राज, मृत्युंजय कुमार, पवन पंडित, साहिल कुमार, मिसेज मालती, आलोक कुमार सिंह, पृथ्वी सिंह, नौशाद आलम, दीपमाला, भारत प्रसाद, राजीव रंजन, चंद्रशेखर आजाद, दीपक मंडल, राहुल कुमार, कबीस प्रसाद, मृत्युंजय प्रसाद। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार आज से अठारह साल से ज्यादा उम्र के लोगों का टीकाकरण शुरू होने से Bihar में कोविड नाइन्टीन के बढ़ते प्रसार को रोकने में मदद मिलेगी या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।